Hello friends, welcome to study with concepts. देखिएगा यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए एक मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज लेके आ रहा हूँ जो कि किस पर बेस्ड है सर, indian history है ना, आपके भारतीय इतिहास पर बेस्ड जो most important question, previous year question, most expected question आपके आने वाले एग्जाम के लिए, चाहे वो RRB एनटीपीसी हो, ग्रुप डी हो, सीजीएल हो, सीएचएसएल हो या फिर एमटीएस हो। क्लियर? वो मैं सारे क्वेश्चन यहाँ पर आप लोगों को करवा दूंगा हिस्ट्री के, जो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और पूरे पूरे चांसेस हैं एग्जाम में आने के, क्योंकि आप सभी लोगों को ये चीज़ पता होनी चाहिए कि जनरल स्टडी और जनरल साइंस के जो क्वेश्चन होते हैं वो मैक्सिमम क्वेश्चंस क्या होते हैं सर, रिपीट होते हैं। क्लियर हो गया? कोई सा भी आप एग्जाम दे दो, railway का या SSC का, एग्जाम में आपके क्वेश्चंस जो हैं वो रिपीट होते हैं, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस जो हैं वो रिपीट होते हैं। क्लियर? तो यहाँ मैं आप लोगों को <clears throat> short videos के थ्रू, है ना, शॉर्ट वीडियोस रहेंगे, छोटे से वीडियोस रहेंगे, हर एक क्वेश्चंस हम लोग यहाँ पर करेंगे। एक वीडियो जो रहेगा वो करीबन 10 मिनट के आसपास का रहेगा, ठीक है, ताकि आपको भी देखने में परेशानी ना हो, ठीक है, और चीज़ें बेहतर से बेहतर क्लियर हो सके। क्लियर हो गया? तो यहाँ हम लोग एक एक करके सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं। तो भैया स्टार्ट करने से पहले अभी तक जिन लोगों ने चैनल को अपने सब्सक्राइब नहीं किया है वो सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, स्टडी विद कंसेप्ट, क्योंकि यहाँ पर मैं आप लोगों को डेली लाइव क्लास करवा रहा हूँ, है ना। डेली लाइव क्लासेस हमारी चल रही हैं सर मैथ्स की, अभी मैथ्स की चल रही हैं, धीरे धीरे सारे सब्जेक्ट्स की हम लोग यहाँ पर स्टार्ट करने वाले हैं। क्लियर? ये जो शॉर्ट वीडियो है 10-10 मिनट का, ये मैंने इसलिए करवा रहा हूँ क्योंकि आपके एग्ज़ाम पास में है, तो सारी चीज़ें भैया ऑन टाइम हमारी कंप्लीट हो जानी चाहिए। क्लियर हो गया? बाकी मैथ्स तो अभी अपना लाइव क्लास में चल रहा है, तो अभी जिन लोगों ने हमारी लाइव क्लास की रिकॉर्डिंग नहीं देखी होगी वीडियो की, वो इसी चैनल पे आप लोग देख लीजिएगा। क्लियर? चलो हम लोग स्टार्ट करते हैं सर। पहला क्वेश्चन हिस्ट्री का ये रहा आज की क्लास का। क्या क्वेश्चन है कि सिंधु सभ्यता के लोग घर किससे बनाते थे? तो देखो भैया बहुत इजी क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन जो है ये RRB में, SSC में, इंटेलिजेंस ब्यूरो में, जो ACIO का जो एग्जाम होता है ना उसमें, और यूपीएससी में ये एग्जाम में क्वेश्चन पूछ चुका है। क्या कि सिंधु सभ्यता के लोग घर किससे बनाते थे? तो किससे बनाते थे सर?
ईंट से। क्लियर। अगर मैं आपसे बात करूं कि सिंधु सभ्यता का जो समय था वो कब से कब तक था, तो भैया ध्यान दीजिएगा 2500 से 1750 बीसी। बीसी मतलब क्या? Before Christ. Clear हो गया। 2500 से 1750 बीसी सिंधु सभ्यता का समय था, काल था। क्लियर हो गया सभी लोगों को। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। हड़प्पावासी किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे? तो देखो ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हुआ एग्जाम में। तो किस वस्तु के उत्पादन में सर्वप्रथम थे सर हड़प्पावासी? तो वो थे सर कपास। किसके लिए? कपास, ठीक है ना। कपास जो एक वस्तु है उसके लिए हड़प्पावासी उत्पादन के लिए, कपास के उत्पादन के लिए सर्वप्रथम थे। ये जो क्वेश्चन है मैं बता भी देता हूँ कि कहाँ कहाँ पूछा गया। सेम वही है, railway में पूछा गया है, SSC में पूछा गया है, इंटेलिजेंस ब्यूरो में पूछा गया है, लोअर डिविजनल क्लर्क जो केंद्रीय विद्यालय संगठन का जो एलडीसी का जो एग्जाम होता है उसमें पूछा गया था वाला क्वेश्चन। क्लियर। तो देख रहे हो आपकी कितनी जगह ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आगे बढ़ते हैं। सर क्या दे रखा है कि निम्नलिखित में सर्वप्रथम हड़प्पा सभ्यता का खोजकर्ता कौन था? तो भैया ये तो सभी लोगों को पता होगा कि दयाराम साहनी ने हड़प्पा सभ्यता की खोज करी थी। क्लियर हो गया। कभी भी क्वेश्चन आ जाए कि हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने करी थी तो आपका आंसर क्या होगा? दयाराम साहनी। अगर क्वेश्चन आ जाए कि कब करी थी तो आपका आंसर क्या होगा? 1921 में। क्या आंसर होगा सर? 1921 में हड़प्पा सभ्यता की खोज हुई थी जो कि दयाराम साहनी ने करी थी। क्लियर है सभी लोगों को। आगे बढ़े, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चले, चलिएगा। अच्छा, ये जो क्वेश्चन है ना कि हड़प्पा सभ्यता की खोज कब हुई थी, 1921 में, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जा चुका है पहले। और हड़प्पा सभ्यता की खोज किसने की थी तो दयाराम साहनी, ये क्वेश्चन भी एग्जाम में काफी बार पूछा जा चुका है। क्लियर। चलो, ये मैं इसलिए आप लोग को कह रहा हूँ कि बार बार कि ये एग्जाम में पूछा जा चुका है, इससे आपको ये पता होना चाहिए, इससे आपको ये पता लगना चाहिए कि एग्जाम में क्वेश्चन रिपीट होते हैं। क्लियर। चलो, सिंधु घाटी स्थल कालीबंगा किस प्रदेश में है? क्या आंसर होगा सर? सिंधु घाटी स्थल कालीबंगा किस प्रदेश में है? राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश या फिर उत्तर प्रदेश? तो सर इसका आंसर क्या है? राजस्थान। क्लियर ना। सिंधु घाटी स्थल कालीबंगा जो है वो किस प्रदेश में है? तो राजस्थान। चलेगा, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर। हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई? ये देखो ये क्वेश्चन आ गया। अब भी मैंने आप लोगों को बताया था दो क्वेश्चन पहले कि हड़प्पा सभ्यता की खोज किस वर्ष हुई, तो 1921 में हुई। क्वेश्चन आ जाए किसने खोज करी हड़प्पा सभ्यता की, तो आपका आंसर क्या होगा सर? दयाराम साहनी। क्लियर हो गया, ठीक है। चलो अच्छा, क्वेश्चन अगर ऐसा आ जाए कि हड़प्पा जो है वो किस नदी के तट पर है या किस नदी के किनारे है, हड़प्पा जो है वो किस नदी के किनारे है या किस नदी के तट पर है, तब आपका आंसर क्या होगा? रावी नदी। तब आपका आंसर क्या होगा सर? रावी नदी। क्लियर। अगर क्वेश्चन ऐसा आ जाए, अगर क्वेश्चन ऐसा आ जाए कि मोहनजोदाड़ो जो है, क्लियर ना, मोहनजोदाड़ो जो है वो किस नदी के किनारे या किस नदी के तट पर है, तब आपका आंसर क्या होगा सर? तब आपका आंसर क्या होगा? सिंधु नदी। क्लियर हो गया सभी लोगों को? क्लियर सभी लोगों को? तब आपका आंसर क्या होगा सर? सिंधु नदी। क्लियर हो गया। तो अगर क्वेश्चन आ जाए हड़प्पा जो है वो किस नदी के तट पर है, तो रावी। मोहनजोदाड़ो किस नदी के तट पर है, तो सिंधु। क्लियर हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, क्या दे रखा है कि किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है। तो ऑप्शन है ऋग्वेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद या सामवेद। तो ध्यान रखिएगा सर, प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी गई है। जब कभी प्राचीन वैदिक युग की अगर बात हो, ठीक है, तो आपका यहाँ पर आंसर क्या होगा सर? ऋग्वेद। यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा? ऋग्वेद। अच्छा, किसके बारे में बात करी गई है? संस्कृति के बारे में। किसके बारे में? संस्कृति के बारे में। तो आंसर आपका क्या है सर? ऋग्वेद। अगर क्वेश्चन आ जाए कि टोटल वेद कितने हैं, कुल वेद कितने हैं, तो 4। पुराणों की संख्या कितनी है, क्वेश्चन आता है याला, ठीक है। पुराणों की संख्या कितनी है? देखो वेद है टोटल 4, पुराणों की संख्या कितनी है? 18। टोटल सूक्त कितने हैं? टोटल सूक्त, कुल सूक्त कितने हैं सर? 1028, 1028, ठीक। और टोटल मंडल, कुल मंडल कितने हैं? तब आपका आंसर क्या होगा? 10। क्लियर हो गया। तो चारों क्वेश्चन ध्यान रखना है, चारों क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। टोटल वेद कितने? 4, पुराणों की संख्या 18, टोटल सूक्त 1028 और टोटल मंडल 10। क्लियर हो गया, चलेगा। अच्छा, अगर क्वेश्चन अगर ऐसा कुछ पूछ लिया जाए कि भारतीय संगीत का अधिग्रंथ किसे कहा जाता है, क्या कह रहा हूं मैं? मैंने पूछा आपसे कि भारतीय संगीत का अधिग्रंथ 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 किस वेद को कहा जाता है, किस वेद को कहा जाता है, तब आपका आंसर क्या होगा? कभी भी अगर संगीत की अगर बात आए, है ना, भारतीय संगीत की अगर बात आ रही है, तब आपका आंसर क्या होगा सर? सामवेद। <clears throat> किस वेद में बात करी गई है भारतीय संगीत की? सामवेद में। क्लियर है सर? <coughs> सॉरी, क्लियर है इतनी चीज है, ठीक है। तो इस चीज को थोड़ा सा ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रहा आपकी स्क्रीन पर, चरक संहिता चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? तो ये देखो, ये आपको नाम से ही समझ में आ रहा होगा। ये अभी पता है कब पूछा गया था ये क्वेश्चन? ये अभी SSC CGL का जो एग्जाम हुआ था उसमें 4 मार्च को ये वाला क्वेश्चन पूछा गया था, फर्स्ट या सेकंड शिफ्ट में, है ना, फर्स्ट या सेकंड शिफ्ट में पूछा गया था। चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? तो आपका आंसर क्या होगा सर? चिकित्सा। क्लियर है सभी लोगों को, किससे संबंधित है? चिकित्सा से संबंधित है। क्लियर। चलो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या दे रखा है यहाँ पर, हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? तो आपका आंसर क्या होगा सर? हर्यक वंश का संस्थापक कौन था? तो भैया आप देखो, मैंने यहाँ पर आपको कह दिया कि वंश के संस्थापक हम लोगों को ध्यान में रखना है। पहले तो कौन कौन से वंश है और उनके संस्थापक कौन से, हमें ये ध्यान में रखना है। तो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ कि हर्यक वंश के जो संस्थापक थे वो थे सर कौन? बिंबिसार। कौन थे? बिंबिसार। ठीक है, मैं एक एक करके यहाँ पर आपको लिखवा देता हूँ ताकि चीजें यहाँ पर आपको क्लियर हो सके। चलिए, तो मैं यहाँ पर आपको लिखवा रहा हूँ, ठीक है, देखिएगा। सबसे पहले वंश जो आया वो हर्यक वंश। हर्यक वंश, हर्यक वंश के जो संस्थापक थे वो थे सर बिंबसार, जैसे कि अभी मैंने आप लोगों को बताया बिंबसार। हर्यक वंश के बाद नागवंश, हर्यक वंश के बाद नागवंश, ठीक। नागवंश के जो संस्थापक थे वो कौन थे सर? शिशुनाग। कौन थे? शिशुनाग। अच्छा, नागवंश के बाद कौन सा वंश आया सर? नंदवंश। कौन सा आया? नंदवंश। नंदवंश के संस्थापक कौन थे सर? महापद्मनंद, पदनन, है ना, स्पेलिंग थोड़ा सा इसको कर लेना, ठीक। मौर्य वंश, नंदवंश के बाद मौर्य वंश। मौर्य वंश के संस्थापक सभी लोगों को पता है कौन थे सर? चंद्रगुप्त मौर्य, चंद्रगुप्त मौर्य। क्लियर। उसके बाद मौर्य वंश के बाद शुंग वंश। अभी देखो, अभी rrb का जो एग्जाम हुआ था, शुंग वंश, है ना, rrb का जो एग्जाम हुआ था उसमें ये पूछा गया था कि शुंग वंश के rrb जेई, ठीक है ना, rrb जेई का जो एग्जाम हुआ था उसमें पूछा गया था कि शुंग वंश के संस्थापक कौन थे। तो क्या आंसर होगा सर? पुष्यमित्र। शुंग वंश के संस्थापक पुष्यमित्र। क्लियर हो गया सभी लोगों को। अगर आपसे पूछ लिया जाए शुंग वंश के बाद क्या आता है, कौन सा वंश आया था? कर्ण वंश। तो कर्ण वंश का संस्थापक भी एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो कर्ण वंश के संस्थापक अगर आपसे पूछ लिया जाए तो क्या आंसर होगा सर? वासुदेव। क्या आंसर होगा? वासुदेव। क्लियर हो गया सभी लोगों को, ठीक। कर्ण वंश के बाद सातवाहक वंश, ठीक है ना, कर्ण वंश के बाद सातवाहक वंश। कर्ण वंश के बाद कौन सा वंश आया सर? सातवाहक वंश, जिसके संस्थापक थे सिमुक। क्लियर। और आखिरी में सातवाहक वंश के बाद क्या? गुप्त वंश। ठीक, इसके भी सभी लोगों को संस्थापक पता है, क्या नाम है उनका? श्रीगुप्त। क्लियर हो गया सभी लोगों को। तो ये जो अगर मैंने आपको ये वंश बताए हैं, मतलब ये एग्जाम में पूछे जा चुके हैं, ये जितने भी मैंने आपको बताए ना, ये सारे एग्जाम में पूछे जा चुके हैं सर, कोई ना कोई एग्जाम में, चाहे वो railway हो, SSC हो, यूपीएससी तक क्यों ना हो, वंश के बारे में एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, तो मैं एक बार दोबारा से आपको रीड करवा देता हूँ, अगर स्पेलिंग समझ में नहीं आ रही होगी तो देखिएगा। हर्यक वंश के संस्थापक बिंबसार, क्लियर, हर्यक वंश के संस्थापक बिंबसार। नाग वंश के संस्थापक शिशुनाग, नंद वंश के संस्थापक महापद्मनंद, मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य, शुंग वंश के संस्थापक पुष्यमित्र, कर्ण वंश के संस्थापक वासुदेव, सातवाहन वंश के संस्थापक सिमुक और गुप्त वंश के संस्थापक श्रीगुप्त। क्लियर हो गया सभी लोगों को, इतनी चीजें क्लियर सभी लोगों को, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। उज्जैन का प्राचीन नाम था, बताइएगा। सभी लोगों को ये चीज़ पता होगी, जो एमपी से जो बिलोंग करते हैं उन सभी लोगों को ये चीज़ पता होगा कि सर उज्जैन का जो प्राचीन नाम था वो क्या था? अवंतिका था, है ना। <clears throat> ये जो क्वेश्चन है एमपीपीएससी में बहुत बार पूछा जा चुका है और व्यापम में भी बहुत बार पूछा जा चुका है। जो लोग एमपी से बिलोंग करते होंगे उन्हें पता होगा। क्लियर। तो उज्जैन का प्राचीन नाम क्या था सर? अवंतिका। क्लियर हो गया सभी लोगों को, ठीक। चलो चलिए अब आप लोगों के लिए एक होमवर्क है, इस होमवर्क का आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना है सर कि जैन परंपरा के अनुसार जैन धर्म में कुल, है ना, कुल कितने तीर्थंकर थे? तो ऑप्शन है आपके पास 20, 22, 24 या 14। इसका आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में देना है सर। इसका आंसर आप लोगों को कहाँ देना है? कमेंट बॉक्स में। क्लियर हो गया सभी लोगों को, ठीक है। चलो तो भैया आज की अभी की अगर अपनी क्लास अच्छी लगी होगी तो सर लाइक करिएगा, इसी क्लास को आपको क्या करना है, शेयर करना है, कमेंट बॉक्स में आपको बताना है कि अपनी क्लास कैसी लग रही है, मतलब फीडबैक देना है और होमवर्क का आंसर देना है जो अभी मैंने आप लोगों से पूछा। क्लियर। अभी तक अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर लीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन मिलते रहे। क्लियर। और <clears throat> channel को शेयर करना मत भूलिएगा, है ना। अपने चैनल को शेयर करो अपने दोस्तों में ताकि सारी चीज़ें उन्हें भी पता चले, एटलीस्ट वो एक बार तो अपने चैनल को विजिट ज़रूर करें, ठीक है। और डेली अपनी लाइव क्लासेस लग रही हैं भैया, है ना, डेली अपनी मैथ्स की लाइव क्लास लग रही है, तो आप लोग लाइव क्लास में भी आया करिए। 4 बजे शाम में डेली लाइव क्लास अपनी लग रही है मैथ्स की। क्लियर हो गया सभी लोगों को। तो जिन लोगों ने अभी तक लाइव क्लास नहीं देखी वो लाइव क्लास देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए इस वीडियो में इतना ही, इस क्लास में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। जब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।